हेलो स्टुरेंट्स गुड मॉर्निंग हावर यू फाइन गुड ओके लेस्ट दू सेंजर नंबर फाइफ और सिक्स हम एक सेंट की बात कर रहे थे सेंट पीटर की बात कर रहे थे नौथ लैंड के अंदर ओके कि यह वह अर्थ पर थे तो प्रीच कर रहे थे जैसे उनका वे कि बात कर रहे थे तो प्रीच करते एक कोटेज एक स्मॉल बंगलो जिसको आप बोल सकते हो कुटिया जिसको बोल सकते हो एक कुटिया के घर कुटिया के दर्वाजे पर आया घरती पर राउन लगाते-लगाते घूंते-फिरते मींस जहां पर एलीटल वूमन वोस मेकिंग जहां पर एक लिटल वूमन जो है केक बना रही थी and baking them on the heart और उन्हें भटियों पर सेख रही थी बेक कर रही थी and being faint with fasting for the day was almost done कहता है for the day was almost done का means की की लगबग दिन खतम होने वाला था ठीक है और fasting का क्योंकि उसने सुबह से कुछ नहीं खाया था जैसे हम fast करते हैं तो morning से कुछ नहीं खते हैं तो उन्होंने actually fast नहीं रखा हुआ था लेकिन सुबह से नहीं कुछ नहीं खाया था इसी लिए बोला है की and being faint with fasting की वरत की वजय से या कुछ ना खाने की वजय से अभी वो बेहोश ही होने वाले थे क्योंकि दिन लगबग सारा गुजर गया था वो एक कुटिया के दर्वाजे पर पहुँचे एक कुटिया पर और एक लेडी से बोला he asked her from her store of cakes to give him a single one उन्होंने एक उस लेडी से बोला he asked her उन्होंने कहा किते कि तुम्हारे पास जो इतने सारे cakes बचे हो क्योंकि वो बेक कर रही थी cakes sale करने के लिए तो उसने बोला कि एक छोटा सा cake की उसने demand की कि एक छोटा सा एक single cake जो है वो मुझे दे दे वो खाने के लि की situation में था वो बेहोश ही होने वाला था क्योंकि फुल्डे हो गया था उसने कुछ भी एट नहीं किया था and as you can see the question answers related to stanza कैंडर एलिक्रेशन है अगर हम rhyming scheme की बात करें I think you have done the questions here you can see cottage, cakes, earth, hearth, a, b, a, yes and b, fasting, नहीं है डन, वन, cakes, अगर इसकी बात करें हम तो a, डन, वन, b, b, cakes के साथ कुछ नहीं है तो c, ठीक है मैंने इसको, I take this, these four lines as stanza five, I took and these four stanza, these four lines, stanza six, तो इसके coding, rhyming scheme five, stanza number five बनेगे a, b, a, b a, b, c, b क्योंकि done or one, rhyme कर रहे हैं दोनों words, okay students, let's do one more stanza कहता है, so she made a very little cake, कहता है कि उसने इसलिए बहुत ही छोटा cake बनाया, but as she baking ले, परंतु जैसे उसे बेक करने के लिए लगाया, she looked at it, उसने उसको देखा, means cake को देखा and thought it seemed to last to give away, और देखकर के उसे लगा, कि अगर ये free में देना है, without any charge अगर उसको देना है, तो ये तो बहुत बड़ा है, ठीक है ना, क्योंकि sent था, sent को जो है, free, out of, without any cost उसने देना था, बिना कि कोई भी एक भी रुपया charge के उसे देना था, उसे लगा कि देने के हिसाफ से तो ये बहुत बड़ा बन गया, therefore she needed another, फिर उसने एक और जो है, बनाया, एक और मतलब, needed means क्या है, here you can see, pressed and stressed the dough, जो डो होता है न, जिससे वो बनता है, उसको और पिल्कुल प्रेस किया stress के साथ, stretch किया, उसको खीचा, and still a smaller one, मतलब, उससे भी छोटा बनाया, but it looked when she turned it over, as large as the first one had done, पर जैसे ही उसने देखा, मतलब, उसको पलट के देखा, तो उसे लगा कि ये तो पहले जो cake बनाया था न, मैंने देने के लिए उतना ही बड़ा बन गया, ठीक है, कहने का वो लेडी जो थी बहुत माइजर थी, she was very miser, it was very hard to part her with the cake, ठीक है, बहुत मुश्किल था उसे cake के साथ, मतलब, cake उसके लिए देना, फ्री में, इसलिए वो cake बना रही थी, छोटे-छोटे बनाने की कोशिच में, दो cake उसने बनाय, दोने उसे बड़े लगे, ठीक है, these are the question, राइमिंग स्कीन के अगर हम बात करें, यहाँ पर, then cake, A, lay away, B, B, seemed किसी के साथ नहीं है, C आ जाएगा, another, one, over, done, another, one, yeah, another, over, and done. A, B, okay students, these are the questions, as we will do tomorrow, okay, bye.